हेलो गाइस, आप देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूं आपके साथ कृतिका। धर्मेंद्र की लाडली बेटी esha deol की शादी टूट गई है। ईशा और उनके पति Bharat Takhtani ने एक दूसरे से अलग होने का ऐलान करके सबको चौंका दिया है। शादी के 11 साल बाद ईशा और भरत की शादी टूटने से उनके फैंस को भी बड़ा झटका लगा है। लेकिन ये बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि ईशा और भरत के बीच कई बातों को लेकर मनमुटाव होते रहते थे। ईशा के पति ने एक पुराने इंटरव्यू में इस बात का खुलासा किया था कि उन्होंने कहा था कि उन्हें बहसबाजी करना बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन ईशा की आदत है बातों को दोहराने की और ये आदत ईशा की बिल्कुल भी भरत को अच्छी नहीं लगती है। भरत ने यह भी कहा था कि जब भी उन दोनों के बीच कोई भी अनबन होती थी तो वही हमेशा उसे सुलझाने की ओर पहला कदम बढ़ाते थे, क्योंकि उनमें ईगो नहीं है। उसी इंटरव्यू में भरत ने यह भी बताया था कि ईशा काफी पोजेसिव है। भरत ने कहा था, मैं भी पोजेसिव हूं, लेकिन ईशा जितना बिल्कुल भी नहीं। मैं जब अपने दोस्तों के साथ होता हूं तो ईशा मुझे बांध कर रखती है। यही नहीं, भरत की माने तो ईशा उन्हें हमेशा पकड़ कर रखना चाहती है। बता दें कि esha deol और भरत की शादी साल 2012 में हुई थी। देओल परिवार में ईशा की शादी का जश्न कई दिनों तक चला था। कपल की दो बेटियां भी हैं जिनका नाम राध्या और मिराया है। और अब फाइनली ईशा और भरत ने अलग होने का फैसला ले लिया है, तो कहीं ना कहीं पूरा देओल परिवार भी काफी ज्यादा शॉक्ड है। बता दें आपको कि ईशा और जो भरत है दोनों एक वक्त पर एक दूसरे को काफी प्यार करते थे। हालांकि अभी तक इन दोनों के तलाक लेने की जो असल वजह है वो सामने नहीं आ पाई है, लेकिन कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि जो Bharat Takhtani है और जो esha deol है, दोनों के बीच में किसी चीज को लेकर कई दिनों से मनमुटाव चल रहा था, गलत फहमियां आ गई हैं और जिस वजह से अब ये दोनों एक दूसरे से अलग हो रहे हैं। और इसी बीच भरत का पुराना इंटरव्यू वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने ईशा को काफी पोजेसिव भी बताया था। इस तरह की तमाम अपडेट्स के लिए गाइस Gossip Town जरूर देखिए।